दोस्तों, क्या आप लोगों ने महिलाओं में होने वाली एक कॉमन बीमारी PCOS यानी पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम और पीसीओडी यानी पॉलीसिस्टिक ओवरी डिजीज़ का नाम सुना है? ये बीमारी अगर महिला को होती है तो उनको कई सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है और सबसे ज़्यादा उनको दिक्कत होती है कि उनके पीरियड्स डिस्टर्ब हो जाते हैं, साथ ही उनको प्रेग्नेंट होने में भी परेशानी होने लगती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग इन्हीं सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के साथ और भी कई सारी प्रॉब्लम को ठीक करने वाली दवा ovafresh tablet के बारे में फुल कंप्लीट डिटेल्स में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग ovafresh tablet के फ़ायदे के बारे में जानेंगे, इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानेंगे, कितनी मात्रा महिला को कब और कैसे लेना है यानी इसके डोजेज़ के बारे में जानेंगे, इसके प्रिकॉशंस के बारे में जानेंगे, इसका एमआरपी कितना है, कौन से कॉम्पोजिशन की ये दवा है, साथ ही इसका कंपनी क्या है। और वीडियो के लास्ट में हम लोग ये भी जानेंगे कि अगर महिला गर्भवती है यानी प्रेग्नेंट है तो इस दवा का इस्तेमाल कर सकती है या फिर नहीं। तो दोस्तों, वीडियो में आप लोग बने रहें ताकि सभी चीज़ों के बारे में आप अच्छे से समझ लें। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूं कि ovafresh tablet एक च्यूएबल टैबलेट है, इसे आप आराम से चॉकलेट के जैसा चूस के खा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, पानी के साथ लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। बात करते हैं इस टैबलेट के कॉम्पोजिशन के बारे में कि इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स होते हैं। तो दोस्तों, इसमें Myo inositol 1.1 ग्राम होता है, डी chiro inositol 27.6 mg होता है, एल मिथाइल फोलेट कैल्शियम 200 mcg होता है और विटामिन डी थ्री 400 इंटरनेशनल यूनिट होता है। चलिए अब हम लोग इसके फ़ायदे के बारे में जानते हैं। दोस्तों, ovafresh tablet को कई दवाओं से मिलाकर बनाया जाता है और इस टैबलेट का सबसे मेनली यूज PCOS की समस्या को कंट्रोल करने के लिए महिला को गायनो डॉक्टर के द्वारा काफ़ी ज़्यादा दिया जाता है। अब दोस्तों, बात आती है कि PCOS और पीसीओडी क्या है, तो इसके बारे में मैंने अलग से एक वीडियो बना रखा है, उसमें पूरे डिटेल्स में आपको सभी चीज़ों के बारे में अच्छे से समझ में आ जाएगा। आई बटन और डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दिया हुआ है, आप जाकर ज़रूर देखें और वीडियो के लास्ट यानी एंड स्क्रीन में भी मैं वीडियो का लिंक दे दिया हूं। तो फ्रेंड्स, PCOS की समस्या को कंट्रोल करने के साथ ये महिलाओं में होने वाले हार्मोन्स के लेवल को मेंटेन करता है, जिससे उससे कंसीव होने में आसानी होती है। साथ ही इस दवा का यूज कई प्रकार के फीमेल इनफर्टिलिटी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा महिला के मासिक धर्म से रिलेटेड समस्या जैसे इनरेगुलर पीरियड्स, यानी महिला का पीरियड्स इनरेगुलर है, कभी पंद्रह दिन में आ जाता है, कभी डेढ़ महीने, कभी दो महीने, यहाँ तक कि कभी तीन तीन चार चार महीने के बाद आता है। साथ ही अगर हैवी ब्लीडिंग हो रही है यानी पीरियड्स में बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है और ब्लीडिंग के साथ काफ़ी दर्द भी हो रहा है, तो इन सभी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा ये दवा महिला के ओवरी यानी उसके अंडे को स्वस्थ और सही साइज देने में मदद करता है, साथ ही ओवरी के सिस्ट यानी उसके गांठ को भी कम करता है। इसके अलावा दोस्तों, महिला के बॉडी में अगर ब्लड की कमी है तो ब्लड की कमी को भी पूरा करने के लिए इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। ब्लड की कमी के कारण महिला को एनीमिया की प्रॉब्लम हो सकती है।
साथ ही महिला को अगर फोलिक एसिड की कमी है तो उसे भी दूर करने के लिए इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। महिला के बालों का बहुत ज़्यादा झड़ने से लेकर उसके चेहरे में मुहासे को भी ठीक करने के लिए इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही कोलेस्ट्रॉल को भी ये दवा काफ़ी हद तक कम करती है और मोटापे को भी ये काफ़ी हद तक कम करने में मदद करती है। दोस्तों, महिला के चेहरे पर अगर अनवांटेड बाल उग गए हैं, यानी मर्दों के जैसा हल्का फुल्का मोच या फिर दाढ़ी आ गया है, तो ये सब लक्षण होता है PCOS होने का। तो इस PCOS को कंट्रोल करने के लिए इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। और इसके अलावा ये दवा महिला के ओवुलेशन के टाइमिंग को कंट्रोल करता है, ठीक करता है, जिससे महिला जल्द ही प्रेग्नेंट हो सकती है, कंसीव हो सकती है। तो दोस्तों, इतने सारे इसके यूजेस थे, लेकिन गायनो डॉक्टर चाहे तो महिला को किसी और प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए भी इस दवा का इस्तेमाल करवा सकते हैं। बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में, तो इसके साइड इफ़ेक्ट है स्वाद का चेंज हो जाना, कब्ज की प्रॉब्लम होना, मतली होना, सर में दर्द होना, स्किन रैशेस होना और डायरिया की प्रॉब्लम होना। इतने सारे इसके साइड इफ़ेक्ट है जो एक आध महिला में दिखने के लिए मिलता है, लेकिन ये रेयर है, जल्दी होता नहीं है। होने से डॉक्टर से ज़रूर इस बारे में बात करिएगा। बात करते हैं इसके इस्तेमाल करने के तरीके और इसके डोजेज़ के बारे में। तो इसे महिला कुछ खाने के बाद, चाहे वो दिन हो या फिर रात हो, किसी भी टाइम पे एक टेबलेट अपने जीभ में रख लेना है और चॉकलेट के जैसा उसे चूस लेना है। पानी भी पीने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, महिला को ध्यान रखना है कि अगर वो इस टेबलेट को मॉर्निंग पे ले रही है तो हमेशा नियमित तरीके से मॉर्निंग पे ही ले, और अगर नाइट में ले रही है तो नाइट में ले। साथ ही महिला को दवा लेने के साथ डेली नियमित तरीके से वॉक करना है, वो भी तेज़ गति से कम से कम आधा घंटा ज़रूर करना है। उसके बाद उनको खाने में मीठे चीज़ों को बिल्कुल अवॉइड कर देना है, चीनी को बिल्कुल ही अवॉइड कर देना है, क्योंकि मीठा ज़्यादा खाने से PCOS की प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ती है और ज़्यादा क्रिएट होती है, इसलिए मीठा बिल्कुल ही छोड़ देना है। उसके बाद जो जनरल चीज़ें होती है, जैसे अल्कोहल का सेवन नहीं करना है, स्मोकिंग नहीं करना है, बहुत ज़्यादा बाहर में फास्ट फूड का सेवन नहीं करना है, घर का ही खाना खाना है। ये सब छोटी छोटी चीज़ों का अगर महिला ध्यान रखेगी तो हंड्रेड परसेंट ही कि उसका प्रॉब्लम क्योर हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। और अगर वो प्रेग्नेंट होने के लिए इस दवा का इस्तेमाल कर रही है तो वो भी ज़रूर होगा। दोस्तों, ovafresh tablet strawberry flavour का है और इसे क्रटास लाइफ केयर कंपनी द्वारा बेचा जाता है। अब बात कर लेते हैं ovafresh tablet के एमआरपी के बारे में। तो आपको तीन सौ छियानवे रुपये में दस टेबलेट की एक स्ट्रिप मिल जाएगी। अगर आप ऑनलाइन खरीदते हैं तो आपको कुछ डिस्काउंट के साथ भी मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग को इस वीडियो से जुड़ी हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ गई होगी। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं हम लोग एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद।